नमस्कार, Alive News के सिक्षा चच्चा कारेकरब में आपका स्वागत हैं, मैं हूँ तिलेकराई शर्मा और हमारे शाथ हैं एचेस मलिक जी जो सिक्षा से भी जुड़े हैं और हर्यान गॉर्मेंट की एक CWC कमेटी में चेर्मेन हैं जिनके पास सिक्षा और बच्चों दोनों का कारेबार हैं और मैं ये कहूं तो दो रहे नहीं होगा कि फरीदाबाद में जाट समाज के महासचिव भी हैं सोसल एक्टिविटी में भी इनका एहन रोल है आज हम बात करेंगे सिक्षा पर मलिक साथ सिक्षा चर्चा में आपका स्वाबत है आज हम बात कर रहे हैं और ये मुद्दे हैं फरीदाबाद के कहो या देश के कहो बाल समयक्षन आयोग दें जो बच्चों की सुरक्षा को लेकर कडा रुख अपना है क्योंकि नीजी स्कूलों में हो या सरकारी स्कूलों में सुरक्षा को लेकर अभी तक कोई ध्यान नहीं दिया दरा इसके क्या आपका कहता है मैं नहीं समझता है कि सुरक्षा की तरफ ध्यान नहीं दिया जा रहा है, प्राइविट स्कूर्स तो खास तो और से, बहुत सुरक्षा की तरफ चिंतित हैं, उन्हें कैमरे लगाए हुए हैं, उनके प्रॉपर बाउंडरीज हैं, उनके दिरिक्षन भी इस मामले में समय समय पर होता रहता है, उनके गेटों पर भी चेकिंग होती है, लेकिन हाँ, अफकोर्स, सरकारी स्कूलों में इस तरीके की सुरिदार नहीं है, वहाँ कैमरे की सिस्टम नहीं है, वहाँ सिक्योरिटी के लिए बहुत से स्कूलों होता हैं, उनके कमरों के तरवाजे टूटे काउंसलर की इसी मुद्दों के लेकर जो बच्चों की सुरक्षा के मुद्दों को लेकर उनकी मानसिक्ता को लेकर एक काउंसलर की ज़रूरत महसूस की है और सभी स्कूलों को इदायद दी गई है कि CBSE स्कूल अपने यहां काउंसलर रखें और अभी तक स्कूलों ने इस मुद्दे के ऊपर मैं यह कहूंगा कि सभी ने नहीं कुछ स्कूलों ने इस पर ध्यान दिया है लेकिन अभी तक ज़्यादा तर स्कूलों ने ध्यान ने दिया कोई काउंसलर हो यह रुखा तो इसमें क्या पहना जाएगा लेकिन चाइड राइट्स की जहां तक बात है आज का बच्चा अपने राइट्स के बारे में समझने लगा है लेकिन राइट्स के साथ-साथ उसको बहुत सारी चीज़े है ऐसी अवेरनेस तो उसकी है लेकिन अवेरनेस के साथ-साथ उसको बहुत सारी चीज़ों के पॉज्टिव और निगेटीव एफेक्स का ड ही नहीं है आज का जितना मीडिया है, के थ्रू है चाई मेल के यूटब के माद्यम से कहिए टी वी दिव के माद्यम से कहिए या जितने भी मीडिया के माद्यम है इनसे बहुत सारी ऐसी चीजे हैं गलत इफेक्ट उनके उपर पढ़ता है उस सारी चीज़ को समझाने के लिए हर स्कूल मैं सिभी स्कूल का बच्चा है किसी भी स्कूल के बच्चे को काउंसलिंग क्या अश्कता हो सकती है उसको काउंसलिंग करने के लिए हर स्कूल के अंदर कांसलर होना चाहिए और वैसे तो टीचर अपने आप में भी बहुत बड़ा कांसलर है उसका experience है बच्चों के साथ पोटील करते करते यह सारी जिंदगी निकाल देता है लेकिन फिर भी एक एकस्पर्ट कांसलर हर स्कूल में हो तो बहुत बेतर होगा मलिक सब CWC बच्चों के हित के भी फरीद आवाद में क्या हितेशी कारी कर रही है और किस तरीके से कर रही है CWC सरकार द्वारा नॉमिनेटेड मेंबर्स और चेर्में की पांच आपनों की कमेंटी होती है इसके जो भी निर्ना होता है मिजॉर्टी पर होता है यह फर्स क्लास मजिस्टेट बेंच की पावस रखती है और बच्चों के संबंद में वो बच्चे जिनको केर और नीड प्रोटेक्शन इसमें बच्चे को शेल्टर चाहिए बच्चे को फूड चाहिए बच्चे को क्लोधिंग चाहिए बच्चे को एजूकेशन चाहिए ऐसे वो सभी बच्चे चाहे और फंस हैं, चाहे अबंड़्ट बच्चे हैं, चाहे बच्च साथ यह चाहे वो चालाओ चिल्डुर्न है और किसी भी तरीके के ऐसे बच्चे को कहीं आफशक्था ही तो च heeft पिर चाहिए चाहिए करती है फरिदाबाद के अंदर आज भी लगवे 500-500 बच्चे दस एंजियो के अंदर रह रहे हैं और उनके केरेंड प्रोटेक्शन का थाम CWC करती है और ऐसे बच्चे भी हैं जिनके पेरेंट्स के आमदनी बहुत कम है 35 जार से कम है ऐसे बच्चों को दो बच्चों को CWC 2000 रुपे पर मंत के इसाब से उन बच्चों को एक खर्च एजूकेशन के लिए भी प्रोवाइड करती है एक मुद्दा और बीजी स्कूलों में चल रहा है अभी हालकलाल में बच्चों के अड्मिशन चल रहे है जो नरसरी लेकिन स्कूलों ने क्राइटेरिया तैकर दिया ह है कि जब तक पेरेंट्स के या उस बच्चे का आधार कार्ड नहीं होगा तो उसका एड्मिशन नहीं लिया जा रहा है और ऐसे में सिक्षा निदेशाले ने साफ कर दिया है कोर्ट की गाइडलाइन के बाद की कंबसरी नहीं है बच्चों का एड्मिशन लिया जा सकता है बिना तो इस पर स्कूल अड़े हुए है कि हमें आधार कार्ड गी आवशकता है और बच्चों को और पैरेंट्स को इस चीज की परिशानी को का सामना करना पड़ता है इसमें आपका कह रहा है देखिए आधार कार्ड किसी भी बच्चे का बनता है तो वो बच्चे के अविश के लिए बेतर है लेकिन हाँ एड़िशन के लिए कंबल सरी पहले ही गौर्णमेंट निखिया हुआ था इसलिए स्कूल से आधार कार्ड मांग वे थे लेकिन आप सुप्रीम कोड की गैडलाइन आने के बाद डिरेक्टरेट ने भी इशू कर दिया है कि आधार का कबल सरी नहीं है मैं नहीं समझ रहा कि कोई स्कूल ग्यान होने के बाद को किसी को परिशान कर रहा हुआ मलिक साब आप चायर वेलफेर कमेटी से भी जुड़े है हरेना सरकार की और बच्चों के उपर जो हरास्मेंट के अभी हाल फिलाल में फरीदावाद के पलवल के पलवल इस्टिक के हतिंस में एक टीचर ने जो घिनोना कारे किया है वो अभी साइद आपने समाचारों में ने देखा हुगा। तो यह इस तरीके की स्कूलों में घटना हो रही है तो इसको लेकर आप लुका देखिए जहां तक स्कूलों के अंदर सेक्शुल हरेस्मेंट की बात है मैं नहीं समझता कि स्कूलों के अंदर ही सरफ सेक्शुल हरेस्मेंट होता है सेक्शुल हरेस्मेंट मैक्सिमम बच्चे के घर के आसपास के मावल में उसके रिष्टदारों के माद्यान से जितने भी cases आते हैं उसमें 70% के करीब cases इस टाइब के होते हैं कि बच्चे का जानकार उसके साथ sexual harassment कोशिश करता है या करता है तो इसमें ये parents की युमिवारी वर्टी है कि बच्चे को vigilant करें बच्चे के अंदर ये सारे चीजे उसको ग्यान बताएं इसके बारे में बताइं, aware करें स्कूल में awareness के program हमने बहुत चला रखे हैं चलते रहते हैं, regular चलते रहते हैं टीचर को aware करने की program भी चलते रहते हैं जहां तक किसी individual द्वारा इस तरीके के गिनोनी हरकत की जाती है, तो वो तो निंदनी है, चाहे वो घर हो, चाहे बाहर हो, चाहे समाज में हो, उसके तो मानसिक्ता के कारण ऐसा होता है, बाकि पेरेंट्स को मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, कि वो स्कूल में तो टीचर स अवेर करते हैं, वो भी बच्चे को good touch, bad touch और उसके बारे में अवेर करना है, और खुद विजलेंट रहें, कि कोशिश करना कि ऐसा किसी उचांस से ना मिले, एक सवाल फिर स्कूलों से ही है, कि नीजी स्कूलों की एसोशेशन ने अभी हर्याना भाग को, हर्याना सिक्षा किये हैं, और ये form 2 लगातार दबाव बनाया जा रहा है स्कूलों में, अभी तर वो स्कूल भर नहीं पा रहे हैं, और इस चीज को परिशानी को लेकर वो सिक्षा भाग के पास भी जा रहे हैं, तो ऐसे में इस form 2 का क्या इस्तमाल है और क्या नहीं है, इसके बारे में क्या अफिलेटेड स्कूल थे, उन्होंने स्कूल से अनोसी लिया था, और हरियाने एजुकेशन एक्ट के मताबिक उन्हें डीम्ड रिक्रिगनाइज समझा लिया था, कोई उनकी स्पेशली कोई रिकरिगनीशन के लिए उसे अप्लिकेशन नहीं मांगी गई थी, तो आज ही इ इस स्कूल लगातार खुल रहे हैं, लेकिन आपको ये भी पता होगा कि आपी के फरीदावाद के अंदर ऐसे अनोथ्राइज अनलेगल स्कूल लगातार खुल रहे हैं, उसके उपर आपका क्या कहना है? ये सरकार इस बारे में चेक करें, अगर अनोथ्राइज खुल रहे हैं, तो उनको बंद कराएं? सर, अन्तिम सवाल है, ये बच्चों के लिए है, अभी हाल फिल हाल में बच्चों के एजाम आने वाले हैं, और बच्चे बड़ी मांसिक इस्तिती उनकी बिगडी मी है, और त्यारी के लिए बड़े अच्छे से प्रिपेर हो रहे हैं, उनको आप भी गाइड कर रहे हैं, तो ऐसे में बच्चों के लिए जो एग्जाम के लिए हैं, उनके लिए क्या इदायते हैं, क्या टिप्स रहेंगे आपके, सिक्षा से जुड़े हैं, मेरा तो एक ही कहना है कि बच्चे अपनी पढ़ाई पर कंसंट्रेट करें, और ये नहीं है कि सिर्फ पढ़ाई के साथ साथ वो एंटर्टेइनमेंट ना करें, कुछ समय जरूर मनुरेजन के लिए भी निकालें, और एक्जामनेशन जो है वो सफल होते हैं, तो बच्चे अपने कंसंट्रेशन करें, बाकी चीजों से मैं भी अपने इंजोईमेंट भी करें, और साथ के साथ वो कंसंट्रेट कर के बेंटर रिजल्ट आज दोती है, तैंक्यू मुलिक सार।